अगरते आप सभी का एजूकेशन इंडिया चनल पर एक बार फिर से तो आईए बात करते हैं ताजा मौसम अपडेट की आपको बता दे कि पच्ची मी विक्षोब के सक्रिय होने से देश के यूपी, एमपी, राजस्तान, पंजाब, हरियाना, दिल्ली, गुजराज, सही, तमाम राज्यों में अगले 24 घंटों में भारतिय मौसम विभाग, आई, एमडी द्वारा तोफानी अंदर चालने के साथ ह बारिश और ओलावेष्टी होने की चेतानी देडाली हैं, तो दोस्तों मौसम से जुड़ी शंपून, जानकारी जानने के लिए आप बस हमारे साथ वीडियो के आंत तक बने रहीगा, लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अभी तक आ आपते हैं वीडियो और बताते हैं आपको ताजा मौसम अपडेट, तो दोस्तों मौसम की जानकारी देने वाली इसकाई मेड एजेंशी के अनुसार अगले 24 घंटों के दोरान तमिल नाडू, केरल, लक्षदीप, अंडमान वा, निकोबाद, देप, श्वमू और ओडिश दिल्ली, यूपी, बिहार, जारखन और गंग या पश्ची मंगाल में भी बारिश की गतिविद्या बढ़ने की उमीद हैं, राजस्तान में भी दूलबरी आंदी चलने के साथ गर्ज के साथ बहुत सारे गिरने की आसंकाब बनी होई हैं, च्छतिश गर्ड के करना तक के क 30 मई से 31 मई के बीच दिल्ली, नोईडा, गुरुगराम, गाज़ाबाद, भरिदाबाद, पलवल, सहीत, आसपास के सहरों में हलकी से मद्यम बारिश होगी और बारिश के साथ ही कुछ इस्तानों पर तेज बोचारें गिर सकती हैं, तेज होई चलने और बादलों की गर्ज क्योंकि एक और दो जून को भी बारिश की संभाव ना है, हालांकि 31 मई के बाद से बारिश की तिवरता काफी कम हो जाएगी। सुष्क और साफ होने की संभावना है, वहीं समय होगा जब गर्मी भी एक बार बढ़नी शुरू हो जाएगी। इसी बीच आपको बता दे कि दक्षिनी पस्ची में मौनसून केरल के काफी करीब पहुंच चुका है, दक्षिनी पस्ची मौनसून उमीद के अनुसार और स्काइमेट एजेंशी के अनुमानों के अनुसार 30 मई को केरल में दस्तक दे सकता है। आपको बता दे कि दो दिन का मार्जिन भी बताया था, दिल्ली को तकरीबन एक महिने का इंतजार करना होगा मौनसून वर्षा के लिए। जिस्चे तापमान में भारी गिरावेट होगी और लू का परकोप लगबग समाप्थ हो जाएगा। जून के पहले सब्ता में मद्यपरदेश के कई जिलों में अच्छी बारिश जारी रहने के असार हैं जिस्चे लोगों को गर्मी से कुछ हद तक रात मिलेगी और ठंड इसका एलेट जारी किया हैं मौसम विबाग के अनुसा सुकरवार को पच्छी मवेक्शो के सक्री होने के चलते हिमाले तरही शैत्र में सक्री हो रहे पच्छी मवेक्शो के असर से परदेश के पूरत और इलाकों में अंधर और मेग गर्जना के साथ बोच्छा रहें गें पूर शीकर सवाई मादोपर दोसा जुन जुन करोली अजमेर कोटा बूंदी उदेपूर भीलवाड़ा और चितुर गड़ में मौसम विबाग ने एक जून तक आंधी चलने और बारिश होने की चेतानी दी हैं वहीं दूसरी और मौसम विबाग के अनुसार केरल में मौन मौन सुन 20-25 जून तक दस्तक देने की उमिद जताई जा रही हैं भारतिय मौसम विबाग आई एमडी के अनुसार केरल में एक जून को मौन सुन आ सकता हैं इसके बाद आगे बढ़ते हुए 5 जून को गोवा करनाटक अंधर परदेश असम और पूरुतर के राज्यों में दस्तक देगा मौसम विबाग के मुताबिक 10 जून को मौन सुन महराष्ट्र तेलंगाना पस्चिम मंगाल और शीकिम में परविश कर सकता हैं इसके लवा गुजरात मत्यपरदेश 36 गड़ ओडिशा जार खंड और पियार में 15 को मौन सुन के पहुँचने की संभावना पूरी उत्तर परदेश और उत्राखंड में 20 जून को मौन सुन दस्तक दे सकता हैं हालांकि 25 जून तक पूरे उत्तर परदेश जमू कस्मीर गुजरात और हिमाचल में मौन सुन के च्छा जाने की संभावना है यानि उत्तर परदेश और गुजरात में जून के अंत में जबरदस्त बारिष हो सकती हैं मौन्सून की सबसे अंतीम परवेश राजस्तान पंजाब और हरियाना में होगा मौसमेबा के मताबिक इन राजियों में 30 जून तक मौन्सून दस्तक दे सकता हैं तो दोस्तों बीते 24 गंटों की बात करें तो बीते 24 गंटों के दोरान तमिल नाडू केरे लक्ष दीप और अंडमान और निकोबाद दीप समू के कोछ हीशों में बारिष ये बहुत बारी बारिष होई हैं दक्षिनी, असम, मनिपूर, मिजोरम, तिरपुरा, गंगय, पश्चिम, मंगाल, ओडिशा, जारखन के कोछ हीशों उत्री, 36 गड़, उत्री, पूरी, मद्यपरदेश, पंजाब, हरियाना और पश्चिम, हिमले, भागों में हलकी से मद्यम, बारिष के साथ एक-दू इस् पर हिट है, शमात हो गई है, और मौसम ठंडा हो गया है, इसका इमेट एजेंशी के अनुसा, दक्षिनी पूरी अरफ सागर पर एक कम दबाव का सेत्र बनने की उमीद है, पश्चिमी मद्य अरफ सागर पर बना कम दबाव का सेत्र, अब गहरे निम दबाव का सेत्र में त उत्री श्री लंका के तटोक के पास बना हुआ है, पाकिस्तान और उसे शटे जमु कस्मीर पर एक पश्चिमी विक्षोब बना हुआ है, इसके परबास से विक्षित चकरवाती शेत्र, उत्तर पूरी राजस्तान पर है, विद्रब से तेलंगाना और रायल सीमा होते जिसके कारण अगले 24 गंटों के दोरान देश के तमाम राज्यों में भारी बारिश और तुपानी अंदर चल सकता है, तो दोस्तों मौसम से जुड़ी आज संपून जानकारी इस वीडियो में दे दी गई है, वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें और आगे से आगे जानकारी में शेके, जैहें दन्यवाद